हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज आपका है 24 नवंबर और आज आपका delhi police का तीनों शिफ्टों का एग्जाम खत्म हो गया है। तो तीनों शिफ्टों में आपके जितने भी क्वेश्चन मिल गए हैं उन्हें सभी के बारे में अच्छे से चर्चा करेंगे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए ये शुरू करते हैं। देखिए, आपका पहला क्वेश्चन दिया गया था कि महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन था कि स्वर्ण मुद्रा योजना कब चालू किया गया था, तो स्वर्ण मुद्रा आपका 2015 से चालू है। अगला क्वेश्चन था कि अनुच्छेद 17 क्या है, तो अनुच्छेद 17 आपका अस्पृश्यता का अंत है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि विधानसभा में अधिकतम कितने सीट है, तो अधिकतम आपका 500 सीट है। अगला क्वेश्चन था कि भारत में सबसे अधिक राज्यों में कौन सी नदी बहती है, तो सबसे अधिक राज्य में आपका गोदावरी नदी बहती है, लगभग आपका 8 राज्य में बहता है। अगला क्वेश्चन था कि जूट का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा पश्चिम बंगाल में होता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि 1885 में कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा लॉर्ड डफरिन थे। अगला क्वेश्चन था कि अस्थायी बंदोबस्त किसके समय शुरू किया गया था, तो यह आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन था कि सीमांत गांधी किसे कहा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा खान अब्दुल गफ्फार का को कहा जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि टेस्ट ऑफ my life पुस्तक के लेखक कौन है, तो युवराज सिंह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन था कि अभिनव बिंद्रा की आत्मकथा का क्या नाम है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा साठ एट हिस्ट्री इनकी आत्मकथा का नाम है। अगला क्वेश्चन था कि अनिल कुंबले ने एक पारी में 10 विकेट कब लिया था, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 1999 ईस्वी में लिया था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है, तो चाणक्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन था कि दूसरी पंचवर्षीय योजना में कौन सी मॉडल पर आधारित था, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना आपका पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित था। अगला क्वेश्चन था कि वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में भारत रत्न किसे दिया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सुब्बुलक्ष्मी को दिया गया था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि रजिया सुल्तान के पिता का क्या नाम था, तो रजिया सुल्तान के पिता का नाम आपका इल्तुतमिश था। अगला क्वेश्चन था कि माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा महात्मा गांधी है। अगला क्वेश्चन था कि हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसे कहा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मोहम्मद अली जिन्ना को कहा जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक अनुसूचित जाति जाति किस राज्य में है, तो उत्तर प्रदेश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन बी वन की कमी से आपका बेरी बेरी नामक रोग होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया था कि भारतीय रुपए का अवमूल्यन कितनी बार किया गया है? तो आपका तीन बार किया गया है। कब कब किया गया है? तो पहली बार आपका उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में किया गया था, उसके बाद से उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में, उसके बाद से उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में किया गया था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने 1956 में हिंदू धर्म को छोड़कर कौन सा धर्म अपनाया था? तो बौद्ध धर्म अपनाया था। अगला क्वेश्चन था कि मोहम्मद गौस का मकबरा कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ग्वालियर में स्थित है। अगला क्वेश्चन था कि 2023 तक केरल का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कथकली है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि धर्म से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो धर्म से संबंधित अनुच्छेद आपका 25 से लेकर 28 तक है। अगला क्वेश्चन था कि संविधान के अनुच्छेद 23 और 24 का संबंध किससे है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा शोषण के विरुद्ध अधिकार से है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि विधानसभा की अर्हता कौन निर्धारित करता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन था कि शतरंज ओलंपियाड 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह आपका चेन्नई में किया गया। अगला क्वेश्चन था कि संविधान कब लागू किया गया था? तो संविधान आपका 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू किया गया था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि नाडा का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी होता है। अगला क्वेश्चन था कि कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि श्रीमती गद्दाम पद्मा रेड्डी का संबंध किससे है? तो इनका संबंध आपके कुचिपुड़ी से है। अगला क्वेश्चन था कि अशोक की राजधानी कौन सी थी? तो अशोक की राजधानी आपका पाटलिपुत्र था। और पाटलिपुत्र की स्थापना किसके द्वारा किया गया है? तो ये आपका उदयन के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन था कि इंडिया ऑफ my dreams पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा महात्मा गांधी के द्वारा यह पुस्तक लिखा गया है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या किस राज्य का है? तो सबसे कम जनसंख्या आपका सिक्किम राज्य का है। और सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस राज्य का है? तो वो आपका उत्तर प्रदेश राज्य का है। अगला क्वेश्चन था कि भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो अनुच्छेद आपका छिहत्तर है। और इनकी नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन था कि दूध डेयरी उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का आपका प्रथम स्थान है। अगर आपसे राज्य पूछेगा तो राज्य आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया था, देखिए अगला आपका क्वेश्चन था कि प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी शुरुआत आपका 28 अगस्त 2014 को किया गया था। अगला क्वेश्चन था कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? तो देखिए कुल आपके एक इकसठ पदक जीते थे, जिसमें से आपका 22 स्वर्ण पदक था, 16 आपका रजत पदक था और आपका 23 कांस्य पदक था। और भारत की रैंकिंग कितनी थी? तो भारत की रैंकिंग आपका चौथे नंबर पर था। अगला क्वेश्चन दिया गया था कि वन जीवों का संरक्षण मौलिक अधिकार के अनुच्छेद के किस भाग में है? तो यह आपका अनुच्छेद इक्यावन के भाग जी में इसका वर्णन किया गया है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि भारत के प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो भारत का प्रथम विधि अधिकारी आपका महान्यायवादी होता है और महान्यायवादी के बारे में आपका अनुच्छेद छिहत्तर में दिया गया है। महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो महान्यायवादी की नियुक्ति आपके भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। तो आज हमने आपके 24 नवंबर से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी के बारे में अच्छे से चर्चा किया। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे आपका Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं।